तो काफी कॉन्फिडेंट Mamata Banerjee बहरहाल आज कूच कर जाएंगी नंदीग्राम की तरफ। लेकिन यहां पर यह जानना समझना बेहद जरूरी होगा कि नंदीग्राम में सबसे बड़े और इंपॉर्टेंट मुद्दे कौन से हैं। तो सबसे बड़ी बात तो होगी, सबसे पहला और अहम मुद्दा है वो है किसानों का मुद्दा। सबसे ज्यादा परेशानी, दिक्कतें, देखिए ये वही मुद्दा है जिसको लेकर बार बार केंद्र सरकार पर Mamata Banerjee हमलावर रही हैं। केंद्र सरकार बार बार ये कहती रही है विकास के नाम को लेकर कि वहां पर विकास बिल्कुल नहीं हुआ है। हालांकि दोनों पिछली बार साथ थे, लेकिन इस बार अलग अलग है। शुभेंदु इस मुद्दे को कितना उठाएंगे ये भी एक दिलचस्प बात होगी। और स्थानीय समस्या है, यानी आम लोगों की, जनता की जितनी भी समस्याएं हैं उनको भी उठाना, ये सबसे बड़ा मुद्दा यहां पर रहेगा। तो तीन अहम मुद्दे, किसान है और साथ ही साथ वहां का विकास और स्थानीय समस्याएं। इसके अलावा अगर खास तौर पर नंदीग्राम की ही बात करें तो कहां कहां पर TMC का किस दौरान परचम लहराता रहा। दो हज़ार छह में गढ़ सीबीआई का सीपीआई का माना जाता था, लेकिन दो हज़ार ग्यारह में फिर TMC यहां पर काबिज हुई और दो हज़ार सोलह में Suvendu Adhikari ने कितने बड़े अंतर के साथ जीत हासिल की थी यह भी हमने देखा था। लेकिन इस बार वापस से वही बात कि दोनों अलग हैं और Mamata Banerjee अपनी परंपरागत सीट यानी कि भवानीपुर छोड़कर अब पहुंच चुकी है नंदीग्राम, सिर्फ यह दिखाने के लिए कि अगर सामने फौज है तो वो अकेली लड़ सकती हैं। इस बीच पिछली बार नंदीग्राम के नतीजों पर भी गौर करना जरूरी है। तो देखिए कितने बड़े अंतर के साथ पिछली बार Suvendu Adhikari ने जीत दर्ज की थी, छियासठ पॉइंट सात नौ परसेंट के साथ जीत हासिल की थी। सीपीआई दूसरे नंबर पर थी और तीसरे नंबर पर BJP, जिसको महज पांच दशमलव तीन दो फीसदी वोट ही मिले थे। लेकिन अब इसी BJP के सिंबल के साथ Suvendu Adhikari मैदान में और यहां पर कड़ा मुकाबला आमने सामने TMC वर्सेस BJP. अब जरा वोटों की तादाद भी देख लेते हैं। देखिए पुरुषों की तादाद, कुल वोटर अगर देखा जाए तो दो लाख सैंतालीस हजार दो सौ बावन है, जिसमें पुरुष एक लाख अट्ठाईस हजार पांच सौ पिचासी हैं और एक लाख अठारह हजार छह सौ छियासठ महिला वोटर हैं। अब महिलाओं पर सबसे ज्यादा फोकस है क्योंकि प्रधानमंत्री बार बार ये कहते आए हैं कि जो महिला साइलेंट वोटर है वो हमेशा BJP के साथ जाती है, इसको समझती हैं Mamata Banerjee और शायद इसीलिए पचास फीसदी सीटें महिलाओं को दी गई हैं। अब दो हज़ार सात में Mamata Banerjee ने यहां से आंदोलन शुरू किया था। ये नंदीग्राम के साथ Mamata Banerjee का जो लिंक है वो किस तरीके से जुड़ता है वो भी देखिए। दो हज़ार सात में Mamata Banerjee ने यहीं से भूमि अधिग्रहण आंदोलन शुरू किया था और ये एक सबसे बड़ा कारण था कि यहां पर TMC खुद को स्थापित कर पाई। यहां से लेफ्ट के किले को उखाड़ फेंकने में Mamata Banerjee कामयाब हुई क्योंकि ये दो हज़ार सात का ही साल था। लेकिन इसमें बहुत बड़ा हाथ जो था वो Suvendu Adhikari और अधिकारी परिवार था, का था। जमीन अधिग्रहण के खिलाफ किस तरीके से Mamata Banerjee ने आवाज उठाई थी, किस तरीके से जनता के बीच में वो पहुंची थी, और ये एक सबसे बड़ा कारण और वजह भी हो सकता है कि आज Mamata Banerjee इतनी कॉन्फिडेंट है कि उन्होंने सिर्फ एक ही सीट यानी कि नंदीग्राम से चुनाव लड़ने का फैसला किया। खूनी हिंसा में कई मौतें भी हुई थी उस दौरान और ये कनेक्शन खुद का Mamata Banerjee कहीं ना कहीं नंदीग्राम की जनता के साथ जोड़ती हैं कि जिस तरह से उन्होंने उनके हक की लड़ाई लड़ी थी, तो इसीलिए Mamata Banerjee खुद को उनके साथ खड़ा हुआ और कनेक्ट किया हुआ बताती है। बहरहाल Mamata Banerjee नंदीग्राम में कहां ठहरेंगी?
इसका भी पूरा इंतजाम हो चुका है। हम आपको वहां भी लिए चलते हैं जहां रहकर Mamata Banerjee इस पूरी सियासी लड़ाई को लड़ेंगी।
जिस मकान के दीवार पे नाम लिखा है Mamata Banerjee का, इसी घर में शायद कुछ दिनों के लिए मेहमान बन के रहेंगी Mamata Banerjee. नंदीग्राम में हम लोग हैं अभी और यहाँ से ऑफिशियली तृणमूल का कैंडिडेट Mamata Banerjee है और वो भवानीपुर से नहीं लड़ेंगी बल्कि सिर्फ और सिर्फ नंदीग्राम से लड़ेंगी। नंदीग्राम से अगर वो लड़ती हैं तो उनको एक जगह चाहिए होगा रहने के लिए, कैंपेन के लिए। घर ढूंढे जा रहे हैं Mamata Banerjee के लिए। एक घर हमने सुबह दिखाया था आपको और अभी ये दूसरा वाला घर जो कि सी एम सिक्योरिटी और तृणमूल के नेता इसको देख रहे हैं कि यहाँ पे Mamata Banerjee सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से रह सकती है कि नहीं। ये घर दिखाएंगे आपको। ये दो माले का घर है। Mamata Banerjee यहाँ के अंदर शायद सेकंड फ्लोर पे रहें या फिर फर्स्ट फ्लोर पे रहें, कंप्लीटली इस बारे में चुप्पी बजाय रखी है सी एम सिक्योरिटी वालों ने और यहाँ के जो मालिक हैं उन्हीं के साथ रहेंगे। इसका मतलब ये है कि एक ही घर में मेहमान बन के रहेंगी Mamata Banerjee जब तक वो यहाँ पे रहना चाहती है। उस घर का मेन गेट ये होने वाला है, यहाँ से शायद वो एंटर कर जाए, लेकिन अभी देखना ये होगा कि क्या यही घर है जहाँ पे Mamata Banerjee डिसाइड करती है कि उनको यहाँ पे चुनाव के दौरान जब तक नंदीग्राम में इलेक्शन हो यहाँ पे वो रहेंगी कि नहीं। कैमरा पर्सन अभिषेक कर्मकार के साथ सूर्याग्नि रॉय, aaj tak.
तो घर की तलाश भी पूरी हो चुकी है। सीधा चलेंगे अनुपम मिश्र मेरे सहयोगी लगातार हमारे साथ जुड़े हैं। अनुपम, जरा समझाइए, Mamata Banerjee जिस कॉन्फिडेंस के साथ नंदीग्राम में उतरी हैं और ये बताने की कोशिश कर रही हैं कि सिर्फ नंदीग्राम की जनता की अगर कोई क्लोज है तो वो Mamata Banerjee अधिकारी परिवार या Suvendu Adhikari नहीं है, वहां की जनता क्या सोचती है इसको लेकर?
जी देखिए, लड़ाई बड़ी बड़ी कठिन है इस बार और Mamata Banerjee ने जो निर्णय लिया है उसके पीछे की रणनीति बिल्कुल साफ है। Mamata Banerjee को पता था कि Suvendu Adhikari इस वक्त BJP में सबसे प्रभावशाली नेता हैं। अगर जनप्रियता के हिसाब से, लोकप्रियता के हिसाब से देखें तो BJP उनको इस्तेमाल करना चाह रही थी पूरे प्रदेश में, लेकिन Mamata Banerjee ने जो अनाउंसमेंट किया कि वो नंदीग्राम से लड़ेंगी तो इससे उनकी नीति साफ हो गई कि वो शुभेंदु को सिर्फ नंदीग्राम में केंद्रित करके रखना चाहती हैं। अब Suvendu Adhikari पर काफी दबाव हो गया है इस सीट को जीतने का, क्योंकि अगर Mamata Banerjee यहां से नहीं लड़ती तो इस सीट से Suvendu Adhikari आसानी से जीत सकते थे, लेकिन Mamata Banerjee जहां पर उम्मीदवार है वहां से जीतना बहुत बड़ी बात होगी Suvendu Adhikari के लिए। ऐसे में शुभेंदु को अपना सारा समय, ज्यादातर समय इस सीट के लिए देना होगा, यहां पर कैंपेनिंग करनी होगी। तो ये सोच थी Mamata Banerjee की यहाँ नंदीग्राम से चुनाव लड़ने के पीछे। और दूसरी जो यहाँ के लोगों की सोच है वो बटी हुई सोच है। इसमें बहुत लोग TMC के साथ, जो ज्यादातर लोग थे जब शुभेंदु ने शिफ्ट किया BJP ने, तो बहुत से लोग TMC से BJP में शिफ्ट हुए, लेकिन काफी लोगों ने TMC में रहना ही पसंद किया है।
हम्म हम्म जी।
उनका मकसद साफ है कि वो Mamata Banerjee के साथ रहेंगे। तो ऐसे में यही फर्क साफ करेगा कि कौन भारी पड़ रहा है।